हेलो फ्रेंड्स में हूँ अरेश और आज हम बात करने वाले न्युक्लिक ऐसे सिक्वेंसिंग पे तो लास्ट वीडियो मैंने डाला था आप आउड पीसिया राहे ओप यू एंजोई देट वीडियो और यू कन प्रिपेर नोट वित ओल दिस वीडियो और यू कन देवाइस यू कन देवाइस फ्रम नोट यू प्रिपेड बाइस इस वीडियो ठीक है लाइक करना शेयर करना और सब्सक्राइब करना मैं ऐसे वीडियो डालते रहूंगा नेक्स जो वेकेशन पीरिड आएगा उसमें मैं CSIR नेट एक्जम के अंदर जो इंपोर्टन वीडियो है जो फुल है वो बैस पेमें वीडियो डालने जा रहा हूँ अवी में बैचलर लेवल पे जो स्टूदेंस को आम आते हैनॉर्मल यू काम बेएसिक वीडियो पर बात कर रहा हूं जो बहुत ही बेजिक है ठीके तो तो न्युक्ले के सिर सिक्वेंसिंग के अंदर दो तरह के सिक्वेंसिंग के बात करने वाले इंद्विस वरियो वन इस डियने सिक्वेंसिंग एंड सेकंड इस आरने सिक्वेंसिंग ठीके तेरा seven important method used for DNA sequencing तो साथ तरह के अलग अलग sequencing method आती है नो फर्स्टे सिंगर्स method दूसरी है मेग्जम गिलबर्स method heavy realization method पल नेरंस method नेरंस मेठोड अम उसको बोल सकते हैं automatic DNA sequencer slab gel sequencing system and capillary gel electrophoresis तो यह साथ तरह के अलग अलग DNA sequencing method है DNA sequencing exactly है क्या it is the determination of precise sequence of nucleotides in sample of DNA तो DNA के अंदर हम क्या करते हैं कि DNA sequencing के अर्दिका होते हैं कि DNA के अंदर जो भी nucleotides है उसकी होगों से कुंट से टेक पे नुकलियोड से उसकी सिक्वेंस हम determined करते हैं तो before the development of direct DNA sequencing method DNA sequencing was difficult and indirect तो अभी modern techniques बहुत चारी अवालेबल है किड़ बेस भी अवालेबल है और इंस्रूमेंट भी बहुत चारे you know modification available sequence determination is most commonly performed using die deoxy chain termination technology method is normally this technique more useful in nowadays बुरू जयादा तरह यही टेक्निक्स करते हैं डाइडियोक्सी चेंटर्मिनेशन method पाइडो सीक्वेंसिंग भी तुड़ा नया output और नोन इलेक्ट्रोफोरेटिक इलेक्ट्रोफोरेटिक्स में नहीं करना है रियल टाइम बायो ल्यूमिनोमेट्रिक method for DNA sequence has emerged as a state-of-the-art sequencing technology तो जैसे जैसे समय जाएगे न्यू टेक्निक्स आएगी और तुकम टाइम में या तुम बल सकते हैं कि वित modification अच्छी तरह से स्क्वेंसिंग कर पाए प्रिसाइज कर सके अकुरेटली कर सके अच्छी में तो डेवलोपते इस technology has advantage of accuracy easy of use and high flexibility for different application pyrosequencing allow the analysis of genetic variation include single nucleotide polymorphism क्या कर सकते pyrosequencing कि उसके बाद करें कि single nucleotide polymorphism insertion and deletion short repeat as well as assessing RNA analytic imbalance and DNA methylated status and gene copy number all we can do by using this pyrosequencing technique इसेंगर मेथड का चार्ट से आप देख सकते हो इसके अंदर पूरा डाइगरम में जो आप ड्रो कर सकते हो आप एक बार रीड कर लेना हर एक स्टेप तो आपको बहुत इसली याद रही जाएगा ठीक है सेंगर्स मेथड है प्रोसिजर में तीन इसली ने पर देख सेंगे डिटल अनले वी किप इस ब्रोडर नेम आप स्टेप इन आप मैंड फर्स्टे टेंप्लेट प्रिपरेशन टेंप्लेट प्रिपरेशन के बाद गया कानना है जन्टेशन प्रेस्टेड सेट अफ लेबल फ्रेग्मेंट और वह जाने के पाद में अडिक आपàng सेखिक राद निल्याज फरेशन था विससरेंट बात में सेप्रेशन तो रहल कि अधा रहर हम पता है नेगेटिव चार्जेट तो उपोजीट चार्ज हम देखे का करते हो इसको एक सेपरेट करते है ठीक है और वह सेपरेशन इसन डिपेंड्स तेवाइड प बेक्टरिया का इडेटिफेकेशन करने के लिए तो राइबोसम और कॉंप्लेक्स स्ट्रक्चर देट वी ओलनों के राइबोसम इस त्याल और गनल इंदेट हेल्फुल पर प्रोटेन सिंथेसिस मेशिनेरी बेसिकली बेक्टरिया का राइबोसम हो 70S राइबोसम है वो दो हो sy unip for Segmentation rare for a 38 sub unit its small sub unit two sub unit 6 smart से बनाया 16S a 65 ss TrinityLS और लाश्ज सब्नेट चैसे वह किससे बनायास सब्नेट से तो समोल साब यूनिट के अन्दर जो 16ской प्रोटेट खर страш है वह उंक है बेक्तरिया के अंदर तो वह शुर्मल्मल you हम डिटेक करते हैं पर बैक्टरियल इंटिफिकेशन प्रेसंस भाइपर वेरियेबल रिजन है पर वेरियेबल नहीं बोल से तो सिगनेचर सिक्वेंस भी बोल सकते हैं इन्दी 16S rRNA जीन तो 16S कहां पे जो स्मॉल सब यूनित 30S उसके अंदर है प्रोवाइड़ स्पेसिफिक सिक्वेंस सिगनेचर सिक्वेंस स्पेसिफिक सिगनेचर सिक्वेंस फिच विच इस फुल वर बैक्टरियल इंटिफिकेशन प्रोसेस 16S ribosomal अब बूल सकते आपको पूच सते इक वोटिस एक्टरियन प्रोवाइड लोजीकल स्टुडिय तो इडिपाइड दिवाय को डि सब्सक्राइब करते हैं तो यह सब के अंदर तो हम इसलिए आर ने सिक्वेंसिंग कर सकते हार ने जिंसर है ली कंजर्वड इन नेचर तो यह भी इंपोर्टन पॉइंट और कल्चरिंग और मैक्रोबियल सेरीज एपसंट इन सिक्वेंसिंग नहीं इसमें हम उर्गेनमिज डिन ने सिक्वेंस या तो सिंवेंससिटार सिक्नार सिक्वेंस निंट इस पाउंड पाइब स्पिच्वेंसिंग इनButton नोकैशन उनिक तो मैने मेंजर गुफ एपर्योटिव प्रकी अन्यूकर्या तकर तो इसिज बाऊचा रने सिक्वेंसिंग पैसिंग निपेन इस for identification and taxonomy classification of bacterial species तो अगर बेटरिया को मैंसे कर पाएंगे तो इसका identification and taxonomy वह क्लासिफिकेञिट के शनों के नोमेंक्लिपिकेश कर सकते हैं कंपेरिछान भेक्सक्न सेयृग्या है एिसलों कि अजब सक मेल्स तकमेंगर समय आंडियोव ईयानी सीक्वेंस स्दूनैके क्या प्रोवाइड करता है वेक्टरियल आइडिफिकेशन जो हमने आगे बात कर लिए मेडिकल माइक्रोबाइलोगी में पैथोजन इनिफिकेशन कर सकते हैं और हम बोल सकते कि उसका हम फिनो टैपिक या फाइलो जेनेटिक स्टडी भी कर सकते हैं इसकेपल आप री बावड है या हम या हमने जो फाइंड किया है वो थोड़ा नहीं है ठीक है तो तो धाट इस हेल्पूल पर क्लासिफिकेशन परपर्स और अगर बात करें तो और भी आगे एक इंपोर्टन एप्लेकेशन के फ्युचर वर्ग इसू ट्राइट सिक्वेंस इंपरमेशन प्र 16S-RRNA इंटो स्टेबल बायोचेमिकल टेस्टिंग प्रोस इंधेर पाइंप्रोविं तर एक्यूरस एन एफिसेंश यप जिनोटाइबिक इनिफिकेशन फिनोमिन यहां पर यहां पर 16S-RRNA इडिफिकेशन तैमींज जिनोटीफिक इनिफिकेशन करते है ठीक है फुट DNA sequence RNA sequencing है वह बहुत important है तो यह more focus on RNA sequencing topic DNA sequencing भी आप लिख सकते हो यहां पर जो content दिया गया है तो यह बहुत ही basic video रहा I hope you enjoy this audio यहां पर ज्यादा फोकस करने आपको application पर और आपको normally short questions पूछ सकते हैं कि what is 16S-RRNA sequencing तो आप लिख सकते हो answer ठीक है तो यह हमने बात की अब आउट सिक्वेंसिंग लाइक करना शेयर करना सब्सक्राइब करना और मैं यसे वीडियो डालते रहूंगा जिसे मैं आगे बात की ठीक है तो थेंक् सब्सक्राइब करने मैं झाना को